कभी कभी लगता है कि ऐसा क्या बनाएँ जो हमारे फेस पे ग्लोइंग, ब्राइटनिंग, टाइटनिंग लेके आए और फटाफट घर के अंदर ही सामान हो और हम सब कुछ फटाफट कर लें और अपने फेस को निखार लें, संवार लें। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं घर के अंदर। तो आइए हम क्या बनाते हैं आज। हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Rekha Gogia vlog. आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब ठीक ठाक होंगे, हम भी सब ठीक हैं। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कैल्शियम से भरपूर, प्रोटीन से भरपूर, जो हमारे फेस के लिए ज़रूरी है, हमारे रिंकल्स को हटाने के लिए, हमारे दाग धब्बों को हटाने के लिए, वो है कच्चा दूध। दूध को हम अगर फेस पर लगाते हैं तो वो रॉ मिल्क होना चाहिए। अगर हम दूध पीते हैं तो हमें पकाकर पीना चाहिए, क्योंकि कच्चे दूध के अंदर इतने ज़्यादा पौष्टिक तत्व होते हैं। विटामिन ए, बी, ई, के, ये इतने भरपूर तत्व पाए जाते हैं जो हमारे फेस के रिंकल, दाग धब्बों को और क्लीनिंग का एक टोनर का काम करते हैं, क्लीनिंग का काम करते हैं। तो दूध का हमें जब भी इस्तेमाल करना है तो हमें कच्चे दूध का इस्तेमाल करना है फेशियल के लिए। तो हम आज मैं आपको बताने जा रही हूँ क्लीजिंग का। पहले हम करेंगे क्लीजिंग, जिसमें हमने रॉ मिल्क लिया है। अगर आप सुबह करते हो तो आप अपने घर में जो मिल्क आता है उसमें से निकाल लीजिए। अगर भैंस का दूध होता है और ज़्यादा अच्छा होता है। अगर भैंस का दूध नहीं है तो आप कोई भी पैकेट का दूध ले सकते हो। तो वैसे जो मैं आपको आज बताने जा रही हूँ वो हमें नाइट में करना है। ये नाइट के का क्लीजिंग है और फेशियल कह सकते हो आप इसे। तो आप सोने से पंद्रह मिनट पहले आप इसको कीजिए। तो चलिए हम इसको कैसे क्लीजिंग करेंगे। क्लीजिंग करने के लिए
हम लेंगे एक चम्मच रॉ मिल्क और इसके अंदर डालेंगे हम चुटकी, थोड़ा सा पिंच और हल्दी डालेंगे। ये मैंने लिया है कसूरी हल्दी। आप नॉर्मल हल्दी अगर उसके अंदर फूड कलर नहीं है तो डाल सकते हैं। और हाफ़ स्पून मैंने लिया है हनी। इन तीनों को मिक्स करके हम बनाएँगे अब। चलिए करते हैं हम क्लीजिंग। इसे फेस पे पूरे अच्छे से लगा लेंगे, नेक पे लगाएँगे, माथे पे, आँखों के पास भी लगा लेंगे, क्योंकि इसके अंदर जो रेमेडीज़ है वो होम रेमेडीज़ है, घर की बनी हुई चीज़ों से है। और हल्दी हमारी एंटीबायोटिक होती है जो हमारे एक्ने और दाग धब्बों को ख़त्म करती है। और जो हम इसके अंदर हनी डाल रहे हैं वो मॉइस्चराइज़र का काम करता है। तो इसे अच्छे से लगा लेंगे, क्योंकि ये रॉ मिल्क हमारे स्किन को निखारने और संवारने का काम करता है। अंदर से डेड स्किन को ख़त्म करके, ये देखिए साफ़ करने के बाद ये डेड स्किन को ख़त्म करके पोर्स को टाइट कर देता है। तो ये हमने क्लीजिंग कर ली है। क्लीजिंग करने से ही फेस साफ़ हो जाता है। तो अब हम बनाते हैं एक बढ़िया सा पैक, वो भी रॉ मिल्क से। तो चलिए हम लेंगे सैंडलवुड यानी कि चंदन पाउडर जो गर्मियों के लिए, हमारी स्किन के लिए बहुत ही ठंडक पहुंचाता है। तो एक चम्मच हमने लिया सैंडलवुड और ए आधा चम्मच लेंगे हम इसके अंदर हनी और इसके अंदर हम डालेंगे रॉ मिल्क, क्योंकि हम रॉ मिल्क से ही सारा प्रोसीजर कर रहे हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा हम फिर से डालेंगे हल्दी, क्योंकि जो हमारे एक्ने के निशान, पिंपल्स के निशान, ये एंटीबायोटिक होती है, ये हमारे उनको रिकवरी देती है और फेस को रिपेयर करती है। इसे, इसका अब अच्छे से पैक बना लेंगे, जो हमारे फेस को ठंडक देगा, ग्लोइंग देगा, ब्राइटनिंग, टाइटनिंग देगा हमारे फेस पे। तो चलिए अब हम इसे हमने बना लिया है, मिक्स कर लिया है, बहुत अच्छे से मिक्स हो गया, क्योंकि ये पाउडर सैंडलवुड का बड़ी उससे थोड़ी मुश्किल से होता है। तो चलिए हम लगाते हैं। तो हम इसका फेस पे पूरे अच्छे से लगा लेंगे और इसे ऐसे लगाएंगे जैसे एक उपटन होता है जिसके अंदर चंदन होता है, उपटन की तरह हम पूरे फेस के ऊपर लगा लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे। जो उपटन होता, जो सॉरी जो चंदन होता है हमारे फेस पे ठंडक पहुंचाता है, हमारे दाग धब्बों को ख़त्म करता है, हमारे डार्क सर्कल होते हैं उनको लाइट करता है। तो अब हम इसे, ये हमारा ये सूख गया है, अब हम थो इसे ऐसे मसाज करके हटाएंगे जैसे उपटन हटाते हैं, तो इसे झाड़ के हटाएंगे ताकि जो हमारी जो डेड स्किन है वो हमारी डेड स्किन इससे हट जाए और जो पोर्स हैं वो टाइट हो जाएं और उसके अंदर जो मैल है वो सब निकल जाए, क्योंकि प्रदूषण से जितनी भी फेस के ऊपर मैल होती है तो इसे हमें ज़्यादातर तो हमें रात को करना चाहिए ताकि फेस के ऊपर जो डेड स्किन है ख़त्म हो जाए। चलिए अब इसे हम वॉश करते हैं।
और स्किन को गोरा करती है, निखार लाती है। तो ये देखिए, तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं मोटिवेट हूँ और अच्छी अच्छी वीडियो बना सकूँ। तो थैंक यू वेरी मच उन सबको जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है और जिन्होंने नहीं किया तो please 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 like, comment और सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि मेरी रेमेडी कैसी लग रही है आपको। तो चलते हैं, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। हरे कृष्णा, बाय बाय।